हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोग का BHU पाठशाला चैनल में स्वागत है। दोस्तों, BHU पाठशाला एक ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है जो कि आपको एजुकेशनल वीडियोज़ के साथ साथ informative videos of central universities and state university के प्रोवाइड कराता रहता है। बेसिकली इसके पहले एक वीडियो में 11,000 एमसीक्यू बैंक क्वेश्चंस का फर्स्ट पार्ट डाल चुका हूँ। आज इसका सेकेंड पार्ट जाएगा, जो कि काफ़ी लोगों ने इसके पहले वीडियोज़ को देखा है। वैसे ही आप इस वीडियो को भी देखिएगा, बहुत इसमें मैक्सिमम क्वेश्चंस आपके एग्जाम में फंसने के चांसेज हैं। मैं हंड्रेड क्वेश्चन की बात कर चुका हूँ, इसलिए सीधे हम लोग नीचे चलेंगे अब, ठीक है। और वन हंड्रेड वन से आज स्टार्ट किया जाएगा। ये है आपका, यहाँ से स्टार्ट होगा, ठीक ठीक है। गाइस रेडी, यहाँ से पहला क्वेश्चन आज का रहेगा। क्वेश्चन है, लोकतांत्रिक संस्थाओं के विकास के लिए कौन सा कारक आवश्यक है? ठीक है, सशक्त सैन्य बल, व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान, एक दलीय व्यवस्था, कृषि अर्थव्यवस्था। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी आंसर हो जाएगा बी, व्यक्तिगत अधिकारों के प्रति सम्मान। ठीक है, हमारा संविधान पता ही है, फंडामेंटल राइट, फंडामेंटल ड्यूटीज की बात करता है। उसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन आज का है, कौन से संविधान से राजनीति निदेशक तत्व लिया गया है? बहुत फेमस क्वेश्चन है। ये सोर्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन से है। हमारा जो संविधान मेकिंग हो रहा था तो कहाँ कहाँ से कौन कौन से संविधान में चीज़ें उठा कर रखी गई हैं, क्योंकि हमारा जो संविधान है एक असेंबल किया हुआ संविधान है, collection of different constitution of different countries. ठीक है, तो इसी तरीके से ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं। बेसिकली आज सुबह में मैंने पॉलिटी के एक वीडियो डाला था सिलेबस पे कि क्या क्वेश्चंस, कैसे क्वेश्चंस, कहाँ से क्वेश्चंस पॉलिटी भारतीय राज्य व्यवस्था में पूछे जाते हैं बीएचयू में, वो काफ़ी फायदेमंद रहेगा। बाय the way चलिए इस वीडियो को कंप्लीट करते हैं जल्दी से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी, आयरिश, मतलब आपका आयरिश के संविधान से। ठीक है, इसका और नाम है, कमेंट करके बताइएगा कि और नाम क्या है इसका। सेकंड है, निम्नलिखित में से किस देश से भारतीय संविधान ने लिखित संविधान के रूप में प्राप्त किया है? तो ऑप्शन नंबर सी यूएस। ठीक है, आपको एक और बात कमेंट करके बताना है कि विश्व का सबसे बड़ा लिखित संविधान कौन सा है। चौथा क्वेश्चन आज का है, भारत के संविधान के उद्देशिका में धर्म निरपेक्ष संविधान द्वारा जोड़ा गया। एक्चुअली संविधान मतलब कौन से संवैधानिक संशोधन की बात कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की बात कर रहा है। ठीक है, तो धर्मनिरपेक्ष मतलब सेकुलर, सेकुलर वर्ड जो है वो कैसे, थोड़ा इंग्लिश वाले भी समझ लीजिएगा। तो इसका जो सही आंसर होगा 42 संवैधानिक कॉन्स्टिट्यूशन। ठीक है, ये जो है बयालीसवां संवैधानिक संशोधन के तहत इसको जोड़ा गया। और आपको एक और क्वेश्चन का आंसर यहाँ कमेंट बॉक्स में करके बताना है कि हमारे संविधान में किसको मिनी संविधान कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रस्तावना मीन्स प्रियम्बल की कौन सी विशेषता में कहा गया है किसी भी सह नागरिक के साथ गौण व्यवहार करना नहीं करना चाहिए? न्याय, अधिकार, समानता, भाईचारा। तो सही आंसर क्या हो जाएगा भाई? भाईचारा। भाईचारा की बात करता है हमारा संविधान। ठीक है, ये प्रस्तावना में बात की गई है, प्रस्तावना से क्वेश्चन आते हैं, मैंने डिस्कस भी किया था ये।
निम्नलिखित में छठा क्वेश्चन, किसने संवैधानिक उपचार के अधिकार को भारतीय संविधान के हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने बोला है, बी आर अंबेडकर, पंडित जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल। सही आंसर हो जाएगा बी आर अंबेडकर ने बोला है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान की उद्देशिका में बंधुता शब्द का तात्पर्य किससे है? बंधुता ध्यान रखिएगा, मित्रता, राजत्व, प्यार मोहब्बत, भाईचारा। फिर से क्या हो जाएगा? बंधुता मतलब भाईचारे से, ठीक है। भारत के संविधान के ऊपर सबसे अधिक प्रभाव निम्नलिखित में से किसका माना जाता है? यूएस का संविधान, सोवियत रूस का संविधान, ब्रिटिश संविधान, भारत सरकार अधिनियम 1935। सही आंसर क्या हो जाएगा? भारत सरकार अधिनियम 1935, क्योंकि सबसे ज़्यादा आर्टिकल यहाँ से ही आपको मिल जाएंगे। ये कमेंट से बताना है कि कितने आर्टिकल हमारे भारत सरकार अधिनियम से लिए गए हैं। निम्नलिखित में कौन सा एक भारतीय संविधान की एक मुख्य विशेषता नहीं है? अर्धसंघीय शक्ति की पृथक्करण, मौलिक अधिकार, अल्पतंत्र। सही आंसर क्या हो जाएगा? अल्पतंत्र हमारे यहाँ नहीं है, हमारे यहाँ क्या है? अर्ध संघ, संघीय बोला जाता है इसके, ठीक है। नेक्स्ट है, इनमें से कौन भारत को एक सेकुलर राज्य के रूप में वर्णित करता है? सेकुलर राज्य के रूप में कौन करता है? निर्देशक सिद्धांत, प्रस्तावना, संघ सूची, समूह। तो कौन हो जाएगा? प्रस्तावना। भाई हमारा प्रियम्बल है ना, वही बोलता है कि India is a secular country, ठीक है। वहाँ पे सेकुलर वर्ड किया यूज किया गया है, धर्मनिरपेक्ष वर्ड यूज किया गया है। निम्नलिखित में कौन से कौन सा शब्द भारतीय संविधान के उद्देशिका में नहीं लिखा गया है? बेसिकली पूरा प्रियम्बल चल रहा है, देखिए। तो यहाँ पे जो ऑप्शन नंबर डी है, साम्यवादी, ये वर्ड नहीं है, समाजवादी है, सोशलिस्ट, संप्रभु भी है, सॉवरीन, धर्मनिरपेक्ष, सेकुलर, ये तीनों वर्ड मिलेंगे, लेकिन ये समाजवादी वर्ड जो है ये नहीं मिलेगा, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में एकल नागरिकता की अवधारणा किस देश से ली गई है? देखिए यहाँ पे चार ऑप्शन दिया हुआ है, आपको बताना है। तो इंग्लैंड से हमारे यहाँ ली गई है सिंगल सिटीजनशिप, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आपको कमेंट करके बताना है कि अमेरिका कौन से सिटीजनशिप में आता है, मतलब वो कौन से सिटीजनशिप को मान्यता देता है। थर्टीन क्वेश्चन आज का, भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा निम्नलिखित में से किस देश के लिए ली गई है? हो गया थर्टीन। फोर्टीन, नागरिकता के निम्नलिखित में से किस विधियों द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको अपने सपनों की डायरी में नोट कर लीजिएगा। इसका सही आंसर बता दे रहा हूँ, इसका हो जाएगा डी, ठीक है। चौथा, दूसरा, तीसरा मीन्स अनुरोध द्वारा, दूसरा अनुवांशिकता द्वारा मीन्स जनरेशन टू जनरेशन, जैसे मेरे दादा फिर मेरे पापा फिर मैं, ठीक है। फिर उसके बाद थर्ड पंजीयन द्वारा, रजिस्ट्री कर, रजिस्ट्री करके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में उल्लिखित न्याय को किस रूप में स्वीकार किया गया है? तो ऑप्शन नंबर सभी विकल्प सही हैं, राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक। भाई हमें हर तरीके की न्याय देने की बात की गई है, चाहे सामाजिक हो, चाहे आर्थिक हो, चाहे राजनीतिक हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला समक्ष निकाय कौन सा है? चुनाव आयोग, राष्ट्रपति, संसद, संसद और विधानसभाएं। तो आंसर नंबर सी, सांसद, ठीक है। अच्छा, एक और मैं यहाँ पे डाउट क्लियर करना चाहूँगा, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आने से पहले।
बहुत लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन में डिफरेंस थोड़ा सा मतलब एक क्वेश्चन दिख रहा था कल ग्रुप में चैटिंग हो रहा था, वहाँ पे भी उन लोगों को प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा था कि हमारे संविधान को कब अपनाया गया, पहला है, कब लागू किया गया, दूसरा है, और एक और वर्ड यूज होता है वो मुझे याद नहीं आ रहा। तो बेसिकली इन सब में डिफरेंस लोगों को नहीं पता है। तो इसके पहले वाले पार्ट में मैंने डिस्कस किया था और आज के सुबह के सिलेबस में भी डिस्कस किया था। प्लीज़ आप उसको देख के अपना क्लियर कीजिए उस कन्फ्यूजन को। मुझे नहीं लगता है कि ये कोई छोटी सी चीज़ को कन्फ्यूजन दिमाग में रखनी चाहिए। कौन व्यक्ति भारतीय नागरिक नहीं होगा यदि वह विदेश में पाँच वर्ष से अधिक रहा हो, विदेशी न्यायालय द्वारा दंडित किया गया हो, स्वेच्छा से दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर चुका हो, दूसरे देश में रोजगार स्वीकार कर चुका हो। तो ऑप्शन नंबर सी, स्वेच्छा से ये वाला। बहुत लोग ऐसा करते भी हैं, अपने देश के बहुत लोग कर कर चुके हैं। भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता समाप्त की गई? भाई बहुत फेमस क्वेश्चन है, सही है क्या? सी, ठीक है। देखिए इसमें याद करने का तरीका है सत्रह सात सात मतलब समानता, ऐसे, ठीक है। दोहरी नागरिकता निम्नलिखित में से किसकी विशेषता है? दोहरी नागरिकता किसका हो जाएगा? बी, संघीय सरकार का, ठीक है। फिर देखिए, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्नोक्त में से किस न्यायालय द्वारा जारी किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर सी, समादेश, ठीक है, रिट जिसको बोलते हैं। अब मैं थोड़ा फास्ट चल रहा हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, फिर आप लोग को मेन डेटा देने का मेरा उद्देश्य है। भारतीय संविधान के मौलिक अधिकारों के अंतर्गत इनमें से कौन सम्मिलित नहीं है? भाषण की स्वतंत्रता, ठीक है, भाषण की स्वतंत्रता का अधिकार मीन्स राइट टू स्पीच। फिर है विधि के समझ समता का अधिकार, संविधान उपचार का अधिकार, बराबर काम करने का वेतन का अधिकार। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? वेतन का अधिकार, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी। देखिए फिर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 32 निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? बत्तीसवां अनुच्छेद किससे संबंधित है पूछा जा रहा है। ये बहुत ही फेमस है, इसका आंसर जल्दी से कमेंट्स करके आप लोग बताइए। मैं पढ़ के बता रहा हूँ फिर से, शोषण के विरुद्ध धर्म का, इसमें मुझे तो लग रहा है आपको सभी कमेंट्स से बताना चाहिए कि ये वाला किसके आर्टिकल में आता है, ये किसमें आता है, ये किसमें आता है, ये किसमें आता है, क्योंकि चारों बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सही हो जाएगा सी, क्या है? संवैधानिक उपचारों का अधिकार। चलिए फिर क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? मौलिक मतलब समझते हो ना, फंडामेंटल राइट्स में। तो ऑप्शन नंबर डी, संपत्ति का अधिकार अब नहीं रहा, ठीक है। पहले हमारे यहाँ हुआ करता था सेवन फंडामेंटल राइट्स, कितने हुआ करते थे? सेवन, लेकिन अभी कितने हो गए? सिक्स फंडामेंटल राइट्स, कितने हो गए? सिक्स। तो संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया है। नौकरियों और शैक्षिक संस्थानों में समाज के कमजोर वर्ग के लिए आरक्षण उपलब्ध कराने हेतु केंद्र सरकार को संविधान का कौन सा प्रावधान अधिकार देता है? ऑप्शन नंबर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ऑप्शन नंबर बी अनुच्छेद सिक्सटीन, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, नागरिक समानता का आशय क्या है? ऑप्शन नंबर ए, कानून के समक्ष समानता, ठीक है।
ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, सब किसी न किसी एग्जाम में किसी न किसी साल पूछे गए। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार एक राजनीतिक अधिकार है? बताइएगा। राजनीतिक अधिकार पूछा जा रहा है, क्या स्वतंत्र अधिकार? गलत। सही आंसर क्या हो जाएगा? चुनाव लड़ने का अधिकार राजनीतिक अधिकार है, ठीक है। निम्नलिखित आधारों में से एक कसौटी कौन सी है जिस पर संविधान के अनुच्छेद 15 में राज्य द्वारा भेदभाव वर्जित नहीं है? ऑप्शन नंबर सी, भाषा, ठीक है। नेक्स्ट, किसी को कुछ प्रॉब्लम रहेगा तो कमेंट्स करके मुझे बता देगा, ठीक है। इसी वीडियोज में किसी क्वेश्चन में डाउट रहेगा तो मैं उसे क्लियरफाई कर दूंगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 19 प्रदान करता है, क्या प्रदान करता है? तो आठ स्वतंत्रताओं को, सेवन स्वतंत्रताओं को, आठ स्वतंत्रताओं को, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसमें, छः स्वतंत्रताओं को प्रदान, प्रदान करता है, ठीक है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान का तीन भारतीय नागरिकों को गारंटी देता है, किस चीज़ की गारंटी देता है ये आना है जल्दी से, पहले आप क्वेश्चन पढ़ लो फिर जल्दी से आंसर। सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, कानून के समान समानता और कानून की समान सुरक्षा की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने बताना है, संसद के चुनाव में मत देने का अधिकार कौन से ऑप्शन सही होगा? जल्दी बताओ, चुनाव में मत देने का अधिकार हमें कौन देता है? तो सही आंसर क्या संवैधानिक अधिकार है, ठीक है। क्या है? संवैधानिक अधिकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में मूल अधिकार किस अधिकार के माध्यम से सुनिश्चित किया जाता है? भारत में मूल अधिकार किस अधिकार सुनिश्चित किया जाता है? तो सी, संवैधानिक उपचारों के अधिकार से, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? समता, संपत्ति, स्वतंत्रता, फिर वही रिपीट हो रहा है तो क्या हो जाएगा? फंड, राइट टू प्रॉपर्टी नहीं है, संपत्ति का अधिकार नहीं रहा। संविधान, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भारतीय नागरिकों के मूल कर्तव्य शामिल है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें क्या हो जाएगा? फिफ्टी वन के, कौन हो जाएगा? फिफ्टी वन ए, फिफ्टी वन क, इक्यावन। टोटल, अब मुझे कमेंट्स करके बताइएगा total number of fundamental duties कितने हैं हमारे पास, और एक और कमेंट्स करके बताइएगा कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ कहाँ से लिया गया, किस देश से लिया गया है, सोर्स कहाँ से है उसका, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद 17 और 18 में व्यवस्था है सामाजिक समानता का, आर्थिक समानता का, राजनीतिक समानता का, धार्मिक समानता। तो क्या हो जाएगा? सामाजिक समानता का, कोई भेदभाव नहीं करेगा भाई। फिर है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है और किसी भी रूप में इसके व्यवहार का निषेध करता है? तो ऑप्शन नंबर मैं पहले भी डिस्कस कर चुका हूँ, सत्रह सात, मतलब सात सात है, मतलब अस्पृश्यता का उन्मूलन, ठीक है, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी सिक्स क्वेश्चन आज का, भारतीय संविधान के अनुच्छेद सेवनटीन में उपलब्ध किया गया है, क्या उपलब्ध किया गया है? ऑप्शन नंबर डी, अस्पृश्यता का उन्मूलन का। वही क्वेश्चन है, फिर इस क्वेश्चन पूछने का तरीका चेंज कर रहे हैं, मैं मैनर बदल दे रहा है। निम्नलिखित में से किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने माना था कि मौलिक अधिकारों में संशोधन नहीं किया जा सकता है? तो ऑप्शन नंबर डी, गोलकनाथ मामला में ऐसा हुआ था, ठीक है। वही फंडामेंटल राइट्स, इसीलिए तो ये वाला फंडामेंटल राइट आना पड़ा, यही सब मामला था। इन लोग में बहुत सारे केशवानंदा भारती का हो गया, गोलकनाथ केस हो गया, इन लोग में बहुत सारे, जब आप लोग यूपीएससी की तैयारी करोगे या फिर जो बीएचयू में आओगे, जो पॉलिटी पढ़ेगा ना, तो वो सब इन सब कहानियों को समझने की कोशिश करेगा।
भारतीय संविधान के कौन से भाग में मौलिक अधिकारों की चर्चा की गई है? तो भाग तीन, अभी मैं डिस्कस भी किया था भाग तीन में। आप कमेंट्स करके बताओ कि हमारे फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो कितने से कितने आर्टिकल के बीच में हैं, ठीक है। कमेंट्स करके जल्दी बताओ, कमेंट्स करके। मौलिक कर्त-, कर्तव्यों के अध्ययन में शामिल है, क्या शामिल है? चार ऑप्शन है, इसमें आप अच्छे से पढ़ लो और मैं यहाँ पे आंसर टिक कर देता हूँ, ए ऑप्शन शामिल है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, मौलिक अधिकार नहीं दिए जाते, मौलिक अधिकार किसको नहीं दिए जाते है? आप कमेंट्स करके बताओगे, स्टार मार्क में है। ऐसे क्वेश्चन देखिए थोड़े से मतलब दिमाग पे है। मौलिक क्या है? दिवालिया व्यक्ति को, विदेशियों को, असाध्य रोगों से ग्रसित व्यक्तियों को, राजनीतिक पीड़ितों को। ये कमेंट्स करके बता दीजिएगा। बाय द वे आप फिर जब वीडियो अपलोड हो जाएगा तो कमेंट्स बॉक्स में मैं इसका कमेंट्स कर दूंगा। तो जो हम लोग का कमेंट होता है ना वो वीडियो के एकदम पहले नंबर पे ही कमेंट्स हो जाते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर 140 है, 140 डाल के मैं इसका कमेंट्स दे दूंगा, लेकिन पहले आप इसका देना, ठीक है। ओके थैंक यू. चलिए आगे, भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य हैं? देखिए आ गया, आपने शायद इसका पहले तो आंसर कमेंट में कर चुके हो ना, लेकिन चलिए अब मैं बता देता हूँ कितने हैं, ग्यारह, ठीक है। ये प्रेजेंट टाइम की बात कर रहे हैं, अरे, अ, ये उस समय की बात कर रहे हैं, आपको कमेंट करके बताना है कि प्रेजेंट टाइम में कितने फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन, अच्छा ऊपर वाले में मैं फिर से क्लियर कर देता हूँ। मौलिक कर्तव्य जो प्रेजेंट टाइम है वो कितने हैं, इलेवन है। सरदार स्वर्ण सिंह समिति के आधार पे संविधान के बयालीसवें संशोधन, जो कि कब हुआ था, 1976 इस, अ, में हुआ था, मौलिक कर्तव्य संविधान में जोड़ा गया था, ठीक है। और ये अनुच्छेद कितना है, 51 का, ये मैं पहले डिस्कस कर चुका हूँ, और तो आपको इस बारे में अब डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। आज का क्वेश्चन 152, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्निरीक्षण आधारित है, मतलब, अ, उसे बोलते हैं जुडिशियल रिव्यू, ठीक है। तो सेवन हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा, सॉरी सी हो जाएगा, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार केवल भारतीय नागरिकों को उपलब्ध है? केवल भारतीय नागरिकों को, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी, धर्म, जाति, वर्ण, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव से सुरक्षा, ये हमारे यहाँ है पहले से। फिर है, निम्नोक्त मौलिक अधिकारों में से किसे बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा की संज्ञा दी है? भाई ये बहुत कई बार पूछा जा चुका क्वेश्चन है और इसका आंसर हो जाएगा संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेस की स्वतंत्रता किस अधिकार में निहित है? मीन्स वो जो मीडिया वाले होते हैं या फिर हमें किसी चीज़ को उजागर करने की जो होती है, ये इसका राइट पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर बी, भाषण और स्वतंत्र, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य कब समाविष्ट किया गया? भारतीय मौलिक कर्तव्य भाई ये वही है, जब आर्टिकल पता ही है आपको कौन संवैधानिक संशोधन है, 52, तो कब हुआ था ये आप खुद बता सकते हो कमेंट्स करके, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा भारत के संविधान द्वारा प्रत्याभूत मौलिक अधिकार है? तो ऑप्शन नंबर डी, समानता का अधिकार। ठीक है, नेक्स्ट है, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार मूल अधिकार का हिस्सा है। चौथे संशोधन जोड़ा गया, संसद द्वारा उन्नीस सौ बावन में जोड़ा गया, बयालीसवें संवैधानिक संशोधन जोड़ा गया। तो ऑप्शन नंबर ए मूल संविधान का हिस्सा है, ध्यान रखिएगा ये, ये मूल संविधान का हिस्सा है, क्योंकि फंडामेंटल जो राइट्स है ये पहले से था। ठीक है, ड्यूटीज बाद में जोड़ा गया, ध्यान रखिएगा। जब ये ड्यूटीज पूछता तो हो जाता है बयालीसवें संवैधानिक संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर। निःशुल्क शिक्षा का अधिकार किस कुछ सीमाओं के अंतर्गत आता है? निःशुल्क शिक्षा भाई पता है ना कितने से कितने साल तक, कमेंट्स करके बताओ, जल्दी से बताओ। हमें राइट टू एजुकेशन है ना, कितने साल के, कितने साल तक हम पढ़ सकते हैं फ्री में? तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा मौलिक अधिकार के रूप में गारंटी। ठीक है, आप बता दो मुझे कमेंट्स करके कितने से साल तक फ्री एजुकेशन है। भारत के में संपत्ति के अधिकार को अब माना जाता है एक मौलिक अधिकार, कानूनी अधिकार, नैसर्गिक अधिकार और राजनीतिक अधिकार। तो क्या हो जाएगा, एक कानूनी अधिकार बस माना जाता है। ठीक है, बस रजिस्ट्री वजिस्ट्री हो जाएगा आपके नाम से, आप बस उस पर इतनी दावेदारी कर सकते हो कि ये मेरा है, लेकिन आप उसको अपना जन्म से अधिकार नहीं मान सकते। गवर्नमेंट जब चाहे आपसे ले सकती है, और ऐसा होता भी है, रोड वोड कहीं बनता है, रेल की पटरियाँ बिछती है तो गवर्नमेंट ले लेती है। ठीक है, निम्नलिखित में से वह कौन सी रिट है जो न्यायालयों, निगमों, सरकारी कर्मचारियों या व्यक्तियों को उनके द्वारा लोक कर्तव्य निष्पादित किए जाने का निर्देश देते हुए जारी की जाती है? ऑप्शन नंबर सी, परमादेश रिट। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस तरीकों द्वारा भारत की नागरिकता गंवाई जा सकती है? ठीक है, कितने तरीकों से गंवाई जा सकती है? ये है तो सी, सॉरी, नागरिकता गंवाई जा सकती है मीन्स पाई जा सकती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ये है तीन है। भारत के संविधान में संवैधानिक उपचार का अधिकार निम्नलिखित किस अनुच्छेद में किया गया है? तो option number C, article thirty two। इसके पहले भी ऊपर मैंने बात किया हूँ संवैधानिक, देखिए आर्टिकल ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से आर्टिकल ट्वेंटी वन किस अधिकार, भाई ये बहुत फेमस है, अब एक मूवी भी आई थी, आपने पढ़ा देखा होगा, देखा होगा, table number, table number twenty one देखा होगा। तो क्या हो जाएगा आंसर? जीवन जीने का अधिकार, इसी के तहत हम लोग जीते हैं। ठीक है, उसमें रैगिंग वैगिंग दिखाया गया है मूवी में, थोड़ा सा प्रवेश रावल उसमें है। भारत में कानून के समक्ष समानता कहाँ से लिया गया है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा संविधान से। ठीक है, देखिए वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर होगा, लेकिन आई होप कि आप इसको पूरा देखोगे, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस में वीडियो थोड़ा लंबा हो ही जाता है। नागरिकों और विदेशियों द्वारा दोनों को प्राप्त है, ठीक है, तो क्या प्राप्त है दोनों को? मौलिक अधिकार।
नेक्स्ट है, भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार उल्लिखित हैं? तो ऑप्शन नंबर बी कितने? छः। ये प्रेजेंट टाइम बता रहा है, ध्यान रखिएगा। जब बना था तब सात, फंडामेंटल ड्यूटीज को और सॉरी राइट टू प्रॉपर्टी को हटा दिया गया। निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद में समता के अधिकार का प्रावधान है? समता की बात कर रहा था, अनुच्छेद चौदह, ध्यान रखिएगा समता। और अस्पृश्यता वाला सेवनटीन, ये सब दिमाग में बैठाते चले जाइए, नोट डाउन कर लीजिए। भारतीय नागरिकों के मौलिक अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है, तो ऑप्शन नंबर इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, राष्ट्रीय आपात के दौरान। नेक्स्ट, भारतीय परीक्षा शब्द शाब्दिक अर्थ क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, किस अधिकार से। थोड़े मोड़े क्वेश्चंस वो भी हैं, लेकिन अच्छे क्वेश्चंस भी हैं, मैक्सिमम अच्छे ही है। निम्नलिखित में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण रीट जारी की जाती है? तो ऑप्शन नंबर सी, दोषपूर्ण पुलिस नज़रबंदी से। ठीक है, भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार है, ऑप्शन नंबर सी, वैधिक अधिकार है। ठीक है, कानूनी अधिकार है। निम्न अधिकारों में से संबंधित मामला निम्नलिखित में से कौन सा है? ठीक है, तो पूछा जा रहा है मतलब सन और वो दोनों मैच कर जाए, तो ऑप्शन नंबर ए गोलकनाथ वाला होगा, गोलकनाथ पंजाब राज्य वाला। कई बार क्वेश्चन आया हुआ है, इसको नोट कर लीजिएगा। केशवानंदन भारती भी देख लीजिएगा। भारतीय संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य उल्लिखित हैं? मौलिक कर्तव्य की बात कर रहे हैं तो फिर क्या आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इलेवन। ठीक है, शिक्षा का अधिकार एक मौलिक अधिकार बन गया। शिक्षा का अधिकार मौलिक अधिकार कब बन गया? एक अप्रैल 2010 से। ठीक है, आगे, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा देने का आशय की जाती है? तो कितने से कितने तक? देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए चौदह वर्ष तक। ठीक है, ऊपर वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा डाउट क्लियर कर लीजिएगा। हाँ मुझे पता है कमेंट्स आने लगे, ठीक है चलिए देखिए इसमें क्या होगा, ए दो हज़ार दो होगा। ठीक है, इसको क्या कर लीजिएगा, इसमें ऑप्शन मुझे लग रहा है मैच नहीं कर रहा, आप कमेंट्स के बताइएगा। यहाँ इसके बारे में मैं डेटा आपको दे देता हूँ। 2002 दिसंबर 2002 से 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, छियासीवां संवैधानिक संशोधन के तहत किस आर्टिकल में 21 क या 21 ए में जोड़ा गया मौलिक अधिकार के रूप में, जिसके तहत 6 वर्ष से 14 वर्ष के आयु के सभी बच्चे मुफ्त शिक्षा प्राप्त करेंगे, फ्री शिक्षा। ठीक है, और ये इनका, इनका फंडामेंटल राइट्स हो जाएगा। ठीक है, पूरा चीज़ समझ में आ गया। फिर से बता रहा हूँ, दिसंबर दो हज़ार, फिर से मैं लिख के बता रहा हूँ, देखिए क्या है, दिसंबर 2002 पहला चीज़ किस आर्टिकल में, तो 21 ए या क, फिर कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में, तो 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में। ठीक है, ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु के बच्चों को निःशुल्क, तो ये वाला हो गया। आगे, भारतीय संविधान की किसकी सिफारिश पर मूल कर्तव्यों में सम्मिलित किया गया था? तो ऑप्शन नंबर बी, अभी मैंने ऊपर डिस्कस भी किया था, स्वर्ण सिंह समिति, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, सपनों की डायरी में नोट कर लीजिए। राज्य नीति निदेशक सिद्धांत के साथ भारतीय संविधान का कौन सा भाग संबंधित है? ऑप्शन नंबर सी, भाग चार। ठीक है, चलिए आगे चलिए, अब जल्दी से इसको कंप्लीट करते हैं। हमारे संविधान में निदेशक सिद्धांत, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी क्या है? कानूनी अदालतों द्वारा अपरिवर्तनीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान नागरिकों के लिए आर्थिक न्याय किसके माध्यम से सुनिश्चित करता है? तो ऑप्शन नंबर सी, प्रस्तावना से। और आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का भाग चार निम्नलिखित किससे संबंधित है? तो ऑप्शन नंबर डी, राज्य के नीति निर्देशक तत्व से। ठीक है, किस प्रकार की सरकार में दोहरी नागरिकता एवं संपूर्ण विशेषता होती है? ठीक है, ये क्या है, प्रॉपर्टीज ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है, तो इसमें आ जाएगा बी ऑप्शन जाएगा संघीय। ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो आज इसी तरह आज यहीं पे कंप्लीट कर देते हैं इसको, और फिर नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे इसके आगे, क्योंकि वीडियो हो चुका है लगभग कितने मिनट का, ट्वेंटी टू मिनट।